दोस्तों आज की वीडियो का बनाने का एक ही मकसद है कि क्वालिटी इंजीनियर जो होता है उसका क्या काम रहता है प्रैक्टिकली साइड पे। ऐसे तो आपको गूगल पे काफ़ी चीज़ें मिल जाएंगी, वो ये करता है वो करता है। जो practically as a quality engineer मैंने क्या काम किया साइट पे, क्योंकि मैं एज ए quality engineer एक से डेढ़ साल तक काम कर चुका हूँ और जब मेरा इंटरव्यू हुआ उसमें तो क्या क्या चीज़ें पूछी जा सकती हैं, क्योंकि मेन बेसिकली आज का वीडियो टोटली रहने वाला है कि आपको स्टडी क्या करनी है, आपको आना क्या चाहिए। भले आप क्वालिटी इंजीनियर बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में जाना चाहते हो चाहे हाईवे कंस्ट्रक्शन में जाना चाहते हो, मेन मुद्दा रहता है कि आपको पढ़ना क्या है, क्योंकि इंटरव्यू में आपसे पूछा क्या जाएगा और साइट पे आप क्या करने वाले हो, वो सब चीज़ें इसमें मैं बताने वाला हूँ। क्योंकि जो क्वालिटी इंजीनियर की जॉब है काफ़ी अच्छी जॉब है, मेरे ख्याल में काफ़ी अच्छा स्कोप है उसमें। और टेक्निकल काम जो आ, साइट पे रहता है वो सबसे ज़्यादा काम रहता है किसका, क्वालिटी इंजीनियर का। और डिग्री का जो आ, का, काफ़ी इस्तेमाल या डिग्री का यूज़ जो सबसे ज़्यादा साइट पे होता है वो क्वालिटी इंजीनियर करते हैं। आगे मैं सिलेबस बताने वाला हूँ क्योंकि उससे आपको आइडिया लग जाएगा क्या क्या उसको आना चाहिए। फिर हम बात करें उसकी सैलरी की, तो सैलरी काफ़ी ज़्यादा अच्छी रहती है, क्योंकि जब एज ए फ्रेशर में लगा हुआ था, मतलब एक से दो साल मैंने साइट इंजीनियर काम किया, फिर as a quality engineer join किया, तो पच्चीस से अट्ठाईस हज़ार तक सैलरी प्लस अकोमोडेशन आपको मिल जाती है अगर अगर अच्छी कंपनी में किसी में जाते हो आप। और वर्क काफ़ी अच्छा रहता है, कुछ ज़्यादा इतना वर्कलोड नहीं रहता है, कुछ पेपर वर्क थोड़ा ज़्यादा रहता है और फील्ड पे विजिट्स रहती हैं। दो मोस्टली काम रहते हैं क्वालिटी इंजीनियर के। मेन अभी मैं आपको बता देता हूँ सिलेबस क्या क्या रहने वाला है, वो आज का वीडियो है हमारा। देखो समझो, ये पी डी एफ भी आपको मिल जाएगी, चाहिए होगी तो। सबसे पहले रीइंफोर्समेंट का तो नॉलेज आपको होना ही चाहिए, क्योंकि बी वी एस का भी नॉलेज अगर आपको रहेगा तो आप साइट पे चेक कर सकते हो कि आपको कहाँ पे रीइंफोर्समेंट कैसे प्रोवाइड करनी है, उसका क्वालिटी के हिसाब से क्या क्या चीज़ें हैं। फिर कंक्रीटिंग में वैसे ही इंग्रेडिएंट के बारे में, कंक्रीट के मिक्स के बारे में, आर एम सी हो गया, जहाँ उसकी कंक्रीट का पूरा वर्क जो रहता है, उसके टेस्ट जो रहते हैं, जो सात आठ टेस्ट रहते हैं साइट पे जाते ही कंक्रीट के आपको करना होता है, वो आपको पता होना चाहिए। ब्लॉक वर्क की अगर हम बात करें, जो स्टार्ट कैसे करते हैं ब्लॉक वर्क, उसकी आपको केयर कैसे करनी है, चेकिंग कैसे करनी है, वो हाकिंग का नॉलेज आपको होना चाहिए। हाकिंग पता है ना क्या होती है। फिर आपको जो मेटल फिक्स किया जाता है, जैसे आप सामने पिक भी देख रहे हो, पिक की हेल्प से आपको आइडिया लग रहा होगा कि क्या आपको आना चाहिए। जो कॉर्नर वीड्स रहती हैं उनकी नॉलेज, उनका क्वालिटी कैसे चेक करना है, क्या क्या टूल्स यूज़ किए जाते हैं। प्लम्बिंग का वर्क का पूरा नॉलेज आपको होना चाहिए। मेन चीज़ आपको एज ए क्वालिटी इंजीनियर क्या है, आपको उसका प्रोसेस क्वालिटी के हिसाब से कैसे करना है और I S code का पूरा नॉलेज होना चाहिए। I S code के हिसाब से, स्पेसिफिकेशन के हिसाब से कैसे काम करना है। वो इलेक्ट्रिक वर्क जो रहता है उसका पूरा हाई वोल्टेज या जो extra high voltage E H V distance होता है वो क्लियरेंस चाहिए होती है। टेम्प्रेरी इंस्टॉलेशन, जिप्सम का वर्क, फिर प्लास्टिंग का पूरा डिटेल चेक कैसे करना है, स्टार्ट, ड्यूरिंग और बाद में क्या चेक करना है, वाटर प्रूफिंग का, पेंटिंग का, टाइलिंग का, फिर ग्रेनाइट मार्बल वर्क का, metal work, wooden work, flooring, सी सीमेंट की जो I T Ps रहती हैं और जो भी टेस्ट रहते हैं बिल्डिंग के वो। फिर अगर हम बात करें जो मतलब फिर हम हाईवे पे बात आते आते हैं, तो ये बिल्डिंग का आपको पता लगेगा, मतलब जो मटेरियल है उसका नॉलेज आपको होना चाहिए। हाईवे में क्या है, जो आपका एक तो साइट पे का टेस्ट होंगे, एक तो लैब में जाके। तो यहाँ पूरा कि कैसे सैंपल कलेक्शन करना होता है, ग्रेन साइज, फिर जो Atterberg limit, plasticity index, free swelling index, मतलब पूरे टेस्ट आपको यहाँ मेंशन कर दिए हैं। वैसे ही हम ये करते हैं, जो ओरिजिनल ग्राउंड लेवल होता है उस पर करते हैं, फिर एम्बैंकमेंट में करते हैं, सब ग्रेड और अदन शोल्डर में, फिर ग्रेनुलर सब बेस। ये सब चीज़ें एक Quality engineer को अगर आती होंगी तो वो इंटरव्यू में जब बैठेगा तो उसका इंटरव्यू क्लियर होगा ही होगा। और साइट पे भी यही काम करना है आपको, कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा काम आपको नहीं करना होता है साइट पे। देखो अगर ये चीज़ आती हो तो अच्छी बात है, आप Quality engineer के लिए जा सकते हो एज ए साइट इंजीनियर जहाँ पे। तो अगर ये चीज़ नहीं आती है तो आपको सीख सकते हो, मतलब आपके पास मौका है, कोई फोर्स आपको नहीं कर रहा है, क्योंकि किसी एक कोर्स है जो बिल्डिंग और हाईवे पे दोनों पे रहेगा, नया बैच उसका रहने वाला है। एलिजिबिलिटी की अगर मैं बात करूँ, कोई भी उसको कर सकता है, क्योंकि इसको बेसिक तरीके से बनाया है, बेसिक टू एडवांस। तो जिसको नॉन टेक्निकल पर्सन भी है वो भी कर सकता है, बी टेक, एम टेक, हर एक आदमी कर सकता है, इसके सीख के वो आगे बढ़ सकता है। ये आपको सॉलिट्यूड एजुकेशन इंस्टीट्यूट करवाने वाला है, जो इस फील्ड में काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, बच्चों को सिखा रहे हैं, आगे बढ़ा रहे हैं। और स्कोप की तो जैसे मैंने स्टार्टिंग में ही बात कर दी, सैलरी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है Quality engineer की, और जॉब भी जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ता जाएगा, नॉलेज बढ़ता जाएगा, आपकी सैलरी बढ़ती जाती है। और जॉब हर एक कंपनी में, एम एन सी से लेके बिल्डर और कॉन्ट्रैक्टर कंपनी में आपके लिए रहेगा। तो इस कोर्स को पाने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, ये सब सिलेबस जो मैंने आपको बताया वो आपको सॉलिट्यूड एजुकेशन दे देगा। तो इसमें आपके लिए कोर्स फीचर रहेगा, लाइफ टाइम वैलिडिटी कोर्स की रहेगी, वैलिड I S O certificate रहेगा, रेगुलर डाउट सॉल्विंग सेशन रहते हैं, प्रैक्टिस के लिए मटेरियल, डेटा, पी डी एफ, हर चीज़ आपको दी जाएगी। और सर्टिफिकेट कुछ ऐसा रहने वाला है जिसमें सब चीज़ें मेंशन होंगी और ये आप कहीं भी यूज़ कर सकते हो, आप इंटरव्यू में, अपने कॉलेज में, तो ये मैटर करता है। तो एक्चुअल प्राइस इसका दस हज़ार है, तो लेकिन आज ऑफर चल रहा है आप बच्चों के लिए, तीन दिन का ऑफर रखा जा रहा है, अस्सी परसेंट ऑफ रहेगा, वन ट्रिपल नाइन में ये कोर्स आपको मिलने वाला है। तो इसको पाने के लिए आपको करना क्या है, डिस्क्रिप्शन में Link रहेगा, आपको ऐप को डाउनलोड करना है और जल्दी से जल्दी पा लेना है। तो इससे अच्छा मौका नहीं मिलेगा आपको, जल्दी जाके अप्लाई कर लो।